नेक्स्ट है आपका themes of research and application. अब जो भी हम सारा रिसर्च करते हैं उसको हम कैसे करते हैं, कैसे उसमें एप्लीकेशन किया जाता है, कौन-कौन सी थीम्स उसमें होती हैं, वो यहाँ पर बताया गया है। So there are some of the themes which provide direction to research and application of psychology and these are. कुछ थीम्स हैं जो रिसर्च एंड एप्लीकेशन में हमारी हेल्प करती हैं Psychology में, और वो कौन-कौन सी थीम्स है वो यहाँ पर डिस्कस की गई हैं। तो सबसे पहले theme 1, psychology like other sciences attempts to develop principles of behaviour and mental processes. Psychology में जब भी हम रिसर्च करते हैं तो उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट दूसरे और भी साइंसेज होती हैं उससे सारा कुछ मतलब प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस को हम फ्रेम कर पाते हैं। मतलब कि Psychology जैसे बाकी अदर साइंस होती है, जैसे नेचुरल साइंस है, सोशल साइंस है, तो ये जो सारी डिफरेंट डिफरेंट साइंस है इसमें जिस तरह से सारा एक्सपेरिमेंट किया जाता है और फिर कुछ प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं। तो सेम जैसे ग्रेविटी है तो ग्रेविटी की थ्योरी है, ग्रेविटी को पढ़ा उसके बारे में एक थ्योरी आती है और फिर ग्रेविटी से रिलेटेड कुछ प्रिंसिपल्स बनते हैं, कुछ लॉज बनते हैं, जैसे हम न्यूटन्स के लॉ पढ़ते हैं। तो सेम वे में Psychology में भी जो रिसर्च वगैरह की जाती है तो उसमें बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस को लेके प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं। तो जैसे यहाँ पर जो मेन कंसर्न है वो किस एक चीज़ को लेके है कि हमको बिहेवियर को समझना है, हमको मेंटल इवेंट्स को समझना है, हमको मेंटल प्रोसेसेस को समझना है, हमको एक्सपीरियंसेस को समझना है, ह्यूमन माइंड कैसे वर्क करता है, कॉन्शियसनेस, अनकॉन्शियसनेस, हर एक चीज़ को हमको समझना है Psychology के अंदर। तो साइकोलॉजिस्ट क्या करता है कि डेटा कलेक्ट करता है। जैसे आप ध्यान करोगे अभी हमने यहाँ पर पढ़ा हुआ था एक हाइपोथेटिको डिडक्टिव मॉडल, जिसमें हमने देखा था कि रिसर्च एग्जैक्टली की कैसे जाती है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमको किसी भी चीज़ पर लेके रिसर्च करनी है तो हम जनरली क्या करते हैं, कोई भी फिनोमेना के बारे में आपको जानना है, कोई भी रिसर्च आप कर रहे हो, जैसे सपोज आपको कोई असाइनमेंट ही मिला हुआ है, आपको असाइनमेंट मिला हुआ है किस टॉपिक पर, क्या एक टॉपिक ले, जैसे सपोज एनवायरमेंटल डिजास्टर्स जो हो रहे हैं, या for example for example Himachal Pradesh में किसी तरह का कोई नेचुरल डिजास्टर हो गया, आपको उसके ऊपर रिसर्च करनी है, तो सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में कौन सा डिजास्टर हुआ है उसके बारे में पढ़ोगे, उस एक चीज़ को समझोगे कि क्या हुआ है, फिर वहां पर एग्जैक्टली क्या पूरा सिनेरियो था, क्या सारी सर्कमस्टांसेस थे, किस तरह से डिजास्टर होता है, उसको लेके इंफॉर्मेशन कलेक्ट करोगे, जो इंफॉर्मेशन क्या कहलाएगी, डेटा। तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन कलेक्ट करोगे, फिर वो डिजास्टर, मतलब सबसे पहला क्वेश्चन तो ये होगा ना कि डिजास्टर हुआ तो हुआ कैसे, जो डिजास्टर हुआ तो वो वहां पर क्यों हो पाया, क्या उसके सारे रीजंस थे, कैसे वो सारी चीजें हो पाई। तो सबसे पहले तो ये हमारे पास में क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन का हमको आंसर देना है, तो उसके लिए हम ये अक्सर मतलब एक हाइपोथेसिस बनाएंगे कि क्योंकि वो जो है मतलब हिली एरियाज के अंदर आता है, वहां पर लैंडस्लाइड्स वगैरह होना ये थोड़ा सा ईजी, मतलब ये चीजें कॉमन हो जाती हैं। तो लेकिन फिर भी क्या ऐसे सारे रीजंस है वहाँ की, किस तरह की जियोग्राफिकल कंडीशन है जिसकी वजह से ऐसा हो पाया। तो हमने क्या किया, हमने डेटा कलेक्ट किया। अब आपने डेटा कलेक्ट किया, फिर उस डेटा पर आप स्टडी करोगे कि हाँ ये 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 सारी चीजें थी, और फाइनली जब आपका डेटा आपके हाथ में होगा, जब आपने पूरा रिसर्च कर लिया होगा, तो आप एक कंक्लूजन बनाओगे कि ये सारे कारणों की वजह से हिमाचल प्रदेश में ये वाला डिजास्टर हुआ। ठीक है, तो इस तरह से आपने एक आपको असाइनमेंट दिया था, उसके ऊपर आपने स्टडी करी।
सेम वे में जब हम Psychology में रिसर्च करते हैं तो हम डेटा कलेक्ट करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमको पढ़ना है कि स्टूडेंट्स एग्जाम के टाइम पे स्ट्रेस क्यों ले लेते हैं। जैसे सपोज ये हमारा क्वेश्चन है तो हम डेटा कलेक्ट करेंगे, हम स्टूडेंट से जानेंगे। जैसे सपोज हमारे पास में 40 स्टूडेंट्स हैं तो इन 40 स्टूडेंट से हम बात करेंगे कि क्या आपको एग्जाम टाइम में स्ट्रेस होता है, तो फिर हमको कुछ अलग अलग जो है व्यू पॉइंट्स मिलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई स्टूडेंट कोई स्टूडेंट ऐसा बोलता है कि नहीं मैंने तो एग्जाम के लिए सारा कुछ पहले से ही पढ़ रखा है, मेरे सारे कंसेप्ट क्लियर हैं, मुझे जस्ट रिवीजन करना है, तो मुझे ज़्यादा स्ट्रेस तो नहीं है, थोड़ा बहुत है बट बहुत ज़्यादा नहीं है। किसी स्टूडेंट ने कुछ भी नहीं पढ़ा तो उसको क्या रहेगा कि नहीं नहीं मैंने तो कुछ भी नहीं पढ़ा, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, पता नहीं मैं एग्जाम में कैसा परफॉर्म कर पाऊंगा। कोई स्टूडेंट बड़े चिल रहते हैं, दे बी लाइक कि हाँ हमने साल भर कुछ नहीं पढ़ा बट स्टिल हमें टेंशन नहीं है, हम पढ़ लेंगे, अभी दो चार दिन है हमारे पास में और हम अच्छे से एग्जाम दे देंगे। कुछ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं। तो ऐसे जो हमने डिफरेंट फोर्टी स्टूडेंट्स लिए उनसे सभी से हमको डिफरेंट डिफरेंट व्यू पॉइंट्स मिलेंगे और कोई तो ऐसा व्यू पॉइंट होगा जो बहुत कॉमन होगा। जैसे कि कुछ कम से कम इस फोर्टी में से फाइव स्टूडेंट्स तो ऐसा बोलेंगे कि अगर हमने पहले से पढ़ के रखा है तो हमको स्ट्रेस नहीं होगा। और हो सकता है ट्वेंटी स्टूडेंट्स ये भी बोले कि पढ़ा तो था बट याद नहीं रहता, तो थोड़ा सा डर तो लगता है, थोड़ा सा स्ट्रेस तो हो ही जाता है, तो इसीलिए हमको अच्छे से और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स ये भी बोलेंगे कि कुछ भी नहीं पढ़ा इसलिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है। तो हम एक मेजॉरिटी का व्यू पॉइंट लेंगे, उस डेटा को पूरा समझेंगे, पढ़ेंगे, फिर उसमें हम कंक्लूजन बनाएंगे कि ये जो मेजॉरिटी जो हमारे पास में व्यू पॉइंट आता है कि स्ट्रेस जो है वो स्टूडेंट इसलिए लेते हैं क्योंकि उन्होंने साल भर नहीं पढ़ा, जिन स्टूडेंट्स ने साल भर पढ़ा था उन्हें कोई स्ट्रेस नहीं है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, कंक्लूजन्स बनाते हैं जो डेटा के थ्रू सपोर्टेड होता है, और फिर सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं और जो भी मतलब जैसी भी कंडीशंस के अंदर फिर जो है हम साइकोलॉजिकल फिनोमेना को समझ पाते हैं। और इस तरह से फिर जो है बिहेवियर, मेंटल प्रोसेसेस को लेके भी स्टडीज़ की जाती हैं, ढेर सारी रिसर्च की जाती है। और फिर जो भी हमारे पास में डेटा कलेक्ट होता है उसको जब हम कंक्लूड करते हैं तो कुछ प्रिंसिपल्स हमारे पास में बनते हैं जो जनरल होते हैं, जो सभी के लिए एप्लीकेबल होते हैं। And the purpose is to develop general principles about behaviour and mental processes. तो जैसे हम यहाँ पर रिसर्च करेंगे बिहेवियर या मेंटल प्रोसेसेस को लेकर, तो जब हमारी रिसर्च कंप्लीट हो जाएगी, जब हम कंक्लूजन बना देंगे, तो हमारे सामने कुछ तो ऐसी चीज़ आएगी ना, जैसे मैंने आपको स्ट्रेस की बात कही कि स्ट्रेस को लेकर फिर हमारे पास में एक जनरल आइडिया आ जाएगा कि अगर बच्चे साल भर नहीं पढ़ते हैं तो उनको एग्जाम टाइम में स्ट्रेस होता है, तो ये एक जनरल प्रिंसिपल बन गया। तो सेम वे में रिसर्च में बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस को लेके कुछ प्रिंसिपल्स बन जाएंगे और ये जो प्रिंसिपल्स होंगे ये यूनिवर्सल होंगे, ये सभी जगह पर ऐसे ही होते होंगे क्योंकि हमने इसके ऊपर पूरा रिसर्च किया हुआ है। ओके, आया ये भी समझ में। नेक्स्ट जो हमारी थीम है that is theme two, human behaviour is a function of the attributes of persons and environment. Human का बिहेवियर उसके एनवायरनमेंट से और जिन भी लोगों के साथ में वो रहता है उससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। तो इसमें कुर्ट लेविन ने एक जो है फेमस इक्वेशन दी है, that is B is equals to F in bracket P E. तो यहाँ पर इसका फुल फॉर्म क्या है, बी का मतलब क्या है बिहेवियर, एफ का मतलब क्या है आपका फंक्शन, और इसके बाद में पी क्या है आपका पर्सन, और ई क्या है आपका एनवायरनमेंट। तो आप जैसे भी लोगों के साथ में मिलते हो, आप जिस भी पूरे एनवायरनमेंट में रहते हो, आपका सोशल, कल्चरल, बायोलॉजिकल, साथ ही साथ में आपका जो पूरा एक एनवायरनमेंट है, जो इकोलॉजी है, ये जब दोनों चीज़ें एक दूसरे के साथ में आती हैं, जब ये पर्सन और इन्वायरमेंट मल्टीप्लाई होते हैं तो ये किस तरह से फंक्शन करते हैं, ये जिस तरह से फंक्शन करेंगे that will be called as behaviour. So behaviour जो है वो आप के मतलब जो बिहेवियर है वो पर्सन और एनवायरनमेंट के एट्रीब्यूट्स के थ्रू जो है मतलब हमको समझ में आता है। ह्यूमन बिहेवियर जो है वो इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा अफेक्ट रहता है। इसका मतलब ये है कि ह्यूमन का जो बिहेवियर है वो बहुत ज़्यादा उसमें वेरिएशंस आती हैं जब वो डिफरेंट लोगों के साथ में मिलता है, जब वो डिफरेंट एनवायरनमेंट में होता है। ये इसीलिए क्योंकि सबके जेनेटिक एबिलिटीज़ जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, सबके अपने अपने डाइवर्स एक्सपीरियंसेस हैं, सब अलग अलग इन्वायरमेंट्स के अंदर रहते हैं। तो इसीलिए जब हम उनके साथ में इंटरेक्ट करते हैं तो हमारा बिहेवियर जो है, हमारा रिएक्शन जो है, हमारा रिस्पॉन्स जो है वो थोड़ा सा चेंज भी होता है, उसमें वेरिएशंस भी आते हैं। और इस पर्सन एनवायरनमेंट के इंटरेक्शन के थ्रू हम ह्यूमन के बिहेवियर को भी समझ सकते हैं कि डिफरेंट सर्कमस्टांसेस में वो कैसे बिहेव करता है। तो ये कुछ जनरल प्रिंसिपल्स हैं, कुछ थीम्स हैं आपके Psychology के अंदर। थर्ड है human behaviour is caused. Human किसी भी तरह से बिहेव करे उसके हर एक बिहेवियर, हर एक रिएक्शन, हर एक रिस्पॉन्स का कुछ ना कुछ कारण होता है। तो इसलिए वो बोल रहे हैं कि ह्यूमन बिहेवियर जो है वो कॉज्ड है। हर तरह का ह्यूमन बिहेवियर हो, चाहे इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, किसी भी चीज़ को लेकर हो, लेकिन उसके कुछ कारण होते हैं। कोई भी ऐसा बिहेवियर नहीं है जिसका कोई कारण ही ना हो, जो बिना किसी कॉज के बस जस्ट हो गया है, ऐसा नहीं होता। आप भी कुछ बिहेव करते हो, अगर आप कभी चिड़चिड़ाते हो, कभी आप बहुत खुश रहते हो, कभी आप बहुत ही हाईली मोटिवेटेड रहते हो, तो ये जो आपके रिएक्शन है, ये जो आपके रिस्पॉन्सेज है, ऑब्वियसली उसके पीछे कोई ना कोई चीज़ है जो काम करी, कुछ ना कुछ ऐसा स्टिमुलस है इन्वायरमेंट में या चाहे आपके इंटरनली जो आपके उस बिहेवियर को अफेक्ट कर रहा है या आप उसकी वजह से बिहेव कर रहे हो। तो किसी भी तरह का ह्यूमन बिहेवियर हो उसके ढेर सारे कॉजेज होते हैं। और साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो हर एक तरह के मतलब जो भी वेरिएबल्स हैं, इंटरडिपेंडेंट वेरिएबल्स जो हैं, उन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं बिहेवियर को एक्सप्लेन करने के लिए। कि जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई पर्सन ऐसे बिहेव कर रहा है, कोई पर्सन बहुत ज़्यादा आज खुश है, तो उसके खुश होने के पीछे बहुत सारे रीजन्स हैं। क्या सारे रीजन्स हैं, क्या सारे वेरिएबल्स हैं जिसकी वजह से आज वो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी फील कर रहा है या रिएक्ट कर रहा है। या फॉर एग्जाम्पल कोई पर्सन बहुत रूड बिहेव करता है तो उसके रूड बिहेवियर के पीछे क्या सारे रीजंस हैं। तो अभी जो मैं आपको स्टार्टिंग से ढेर सारे ऐसे एग्जाम्पल्स बताती हुई आ रही हूँ वो सभी इसके अंदर आप मतलब समझ सकते हो, ठीक है। फिर one cause may itself be caused by another variable which in turn may be caused by some other. तो वही कि को, कोई कोई बिहेवियर हुआ है उसके पीछे कोई एक कारण था, फिर उस एक बिहेवियर के पीछे भी कोई कारण था। तो बहुत सारे ऐसे कॉजेज होते हैं जिसकी वजह से ह्यूमंस किसी तरह से बिहेव करते हैं। थीम फोर है आपकी understanding of human behaviour is culturally constructed. Human का बिहेवियर जो होगा उसको अगर आपको समझना है तो आपको ये देखना होगा कि वो कल्चरली कंस्ट्रक्टेड है। कल्चरली कंस्ट्रक्टेड अभी मैंने आपको बताया कि जो आपके कल्चर से इन्फ्लुएंस होता है, आप जिस भी कल्चर में होते हो, जिस भी कल्चर का पार्ट होते हो, वो कल्चर आपके बिहेवियर को कंस्ट्रक्ट करता है। तो अगर आपको ह्यूमन बिहेवियर को समझना है तो आपको उसके कल्चर को भी समझना होगा, आपको उसकी सोसाइटी को भी समझना होगा। और ये जो कल्चरली कंस्ट्रक्टेड वाली थीम है ये बहुत ही रिसेंटली इमर्ज हुई है। पहले ये थीम उतनी ज़्यादा मतलब रेलिवेंट नहीं हुआ करती थी, ना ही इसके बारे में ज़्यादा फोकस किया जाता था।
बट धीरे धीरे करके साइकोलॉजिस्ट ने ये एक चीज़ देखी कि बहुत सारे ऐसे साइकोलॉजिकल थ्योरीज हैं, बहुत सारे ऐसे मॉडल्स हैं जो जनरली यूरो अमेरिकन है नेचर में, मतलब कि यूरोपियन कंट्रीज़ ने, अमेरिकन जो मतलब अमेरिका जो है, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, उन्होंने जो आइडियाज़ दिए उसके ऊपर Psychology जो है बेस्ड है या उसके ऊपर Psychology चल रही है। बट ये एक चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती इंडिया में, क्योंकि इंडिया के अपने इशूज़ हैं, इंडिया की अपनी प्रॉब्लम्स है, इंडिया का अपना कल्चर है, इंडिया की अपनी सोसाइटी है जो इंडिया के पीपल के साइकोलॉजिकल फिनोमेना को शेप देती है। तो इसीलिए हमको जो है बिहेवियर को समझने में हर एक तरह की कल्चरल सेटिंग को समझना होगा और इंडियन पीपल के अगर हम बिहेवियर को समझना चाहते हैं तो हमको इंडियन कल्चर को भी समझना होगा। And psychologist from Asia, Africa, Latin America have been critical of Euro American approaches which are propagated as universal and a similar critic is made by feminist. और सेम क्रिटिक फेमिनिस्ट भी करती हैं, जहां वो ये बोलती हैं कि Psychology को पढ़ने में या साइकोलॉजिकल रिसर्च में हमेशा मेल पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखा जाता है, वुमेन के पर्सपेक्टिव को ध्यान में नहीं रखा जाता। तो हमको Psychology को कुछ इस तरह से भी डेवलप करना है जिसके अंदर हम कल्चर, सोसाइटी और फीमेल मेल हर एक पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखें। तो ये आपकी थीम फोर हो जाती है। फिर आपकी जो थीम फोर है, फाइव है वो ये बोल रही है कि human behaviour can be controlled and modified through the application of psychological principles. Human का जो बिहेवियर है उसको हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, उसको हम मॉडिफाई भी कर सकते हैं, उसको हम चेंज भी कर सकते हैं और इसके लिए जस्ट हमको साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स को अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर बात आती है आपकी अप्लाइड Psychology की। किस एक चीज की? अप्लाइड Psychology, जहां पर जो भी सारे साइकोलॉजिकल फिनोमेना हम अभी तक पढ़ रहे थे उसको हम अप्लाई भी कर सकें। तो scientist like uh, to know how certain physical or psychological events can be controlled. So their concern arises from their desire to develop techniques or methods that will improve the quality of human life. तो जनरली देखो कोई भी डिसिप्लिन हो वो हमेशा क्या चाहता है, क्वालिटी ऑफ लाइफ हम सभी ह्यूमंस को इंश्योर कर सकें। तो Psychology में भी जो भी क्वालिटी ऑफ लाइफ है हम उसको सभी ह्यूमंस को इंश्योर कर पाएँ, तो उसके लिए हमको साइकोलॉजिकल फिनोमेना को समझना होगा, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को दूर करना होगा। तो बहुत से ऐसे साइंटिस्ट हैं जो ये जानना चाहते हैं कि कैसे हम साइकोलॉजिकल या फिजिकल इवेंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये जो है मतलब इसके लिए हम क्या चाह रहे हैं कि क्योंकि हमको क्वालिटी ऑफ लाइफ देनी है, सभी को क्वालिटी ऑफ लाइफ इंश्योर करनी है, so this often requires removal of certain difficulties और adverse conditions that individuals experience in different phases of their life and consequently psychologist make their certain interventions into the lives of the needy people. तो जनरली क्या होता है कि जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो जो भी नीडी पीपल हैं उनकी लाइफ में अपने से ही, खुद से ही इनिशिएटिव लेते हैं, आगे बढ़ते हैं और जो भी सारी उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करते हैं। और इसके लिए जो भी साइकोलॉजिकल रिसर्च उन्होंने किया हुआ है उसको वो अप्लाई भी करते हैं लोगों की लाइफ में, जिसके थ्रू वो क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है उसको इम्प्रूव कर पाए। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स या जो भी सारे फिनोमेना है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, ह्यूमन बिहेवियर को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं अगर हम उसमें हमारे साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स जो भी हमने रिसर्च के थ्रू जाना है, समझा है, उसको अप्लाई कर दें तो।
And this applied role of psychologist has brought the subject closer to the life of the people in knowing the limits of the applicability of its principles. अब ये जो अप्लाइड रोल है साइकोलॉजिस्ट का, मतलब जिसमें हम साइकोलॉजिकल फिनोमेना को अप्लाई भी कर सकते हैं, तो इससे क्या हुआ कि Psychology का सब्जेक्ट और ज़्यादा पीपल के क्लोज आ जाता है, जहाँ पर उनको ये लगता है कि जो भी सारा रिसर्च वगैरह हुआ है उस एक मतलब वो सारे नॉलेज को अब हमारे ऊपर अप्लाई किया जा रहा है, जिससे हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो इम्प्रूव हो सकती है। और इसकी वजह से Psychology बहुत ज़्यादा एज अ सब्जेक्ट पॉपुलराइज भी हो, हो पाया है। So several independent branches of psychology have emerge, और इसी के साथ में बहुत सारी ब्रांचेज जो है Psychology की इमर्ज होती है। मतलब इन शॉर्ट यहाँ जो आपने सारी थीम्स को डिस्कस किया उसमें आपने ये देखा कि सबसे पहले तो यहाँ पर हमको सबसे पहले कुछ जनरल प्रिंसिपल्स बनाने हैं जो कि यूनिवर्सल होंगे। जैसे साइंस में हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं फिर कुछ प्रिंसिपल्स बनते हैं, जैसे न्यूटन लॉ है ग्रेविटी को लेके, तो सेम वे में Psychology के भी अपने प्रिंसिपल्स होने चाहिए जो सब जगह एप्लीकेबल हों। सबसे पहले ये एक चीज़ पर फोकस करना है, ह्यूमन बिहेवियर कैसे कॉज होता है उस एक चीज़ को जानना है, ह्यूमन बिहेवियर के पीछे कल्चर का क्या इंपॉर्टेंट रोल है उस एक चीज़ को हमको समझना है। एंड सेकेंड थीम जो हमने यहाँ पर डिस्कस करी, सेकेंड थीम क्या थी आपकी कि ह्यूमन बिहेवियर जिसमें पर्सन और इन्वायरमेंट जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और ये जो सारी चीज़ों को जब हम स्टडी करेंगे तो इसके थ्रू जो एक हमारा जनरल मतलब एक कुछ जो प्रिंसिपल्स क्रिएट होंगे Psychology से रिलेटेड, एक जो जनरल आइडिया, एक जो जनरल नॉलेज हमारा क्रिएट होगा Psychology से रिलेटेड, उसको हमको अप्लाई करना है, उसको हमको अप्लाई करना है क्वालिटी ऑफ लाइफ को इंप्रूव करने के लिए, जो हमने थीम फाइव के अंदर डिस्कस किया। ठीक है, ये भी आ गया यहाँ पर समझ में। अब इसके बाद में है कुछ आपकी ब्रांचेस ऑफ Psychology. सो ढेर सारी ब्रांचेस जो है Psychology की इमर्ज होती चली जाती हैं, जिसमें हम साइकोलॉजिकल थ्योरीज, प्रिंसिपल्स को यूज करते हैं प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, और उसमें आपके industrial, organisational, clinical, education, environment, health, community development, हर एक तरह की मतलब ढेर सारी चीज़ें इसके अंदर जो है डिस्कस करी जाती है। तो अभी तक आपने जैसे ढेर सारी ब्रांचेस ऑफ Psychology को पढ़ा, आपने थीम्स ऑफ साइकोलॉजिकल रिसर्च को पढ़ा और कैसे रिसर्च एप्लीकेशन किया जाता है, और ये सारी रिसर्च कैसे हम डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में इसके नॉलेज को अप्लाई करते हैं, ये सब कुछ यहाँ तक जो है कवर अप कर लिया गया है और सारा कुछ रिवाइज भी हो चुका है।